कई मनुष्य अभिमान को अपने जीवन का मंत्र बना लेते हैं। वो अपने ज़िंदगी का प्रत्येक क्षण अभिमान को बढ़ावा देने में देते हैं। लेकिन वास्तव में अभिमान होता क्या है? कभी आपने इसके बारे में विचार किया है कि एक अभिमानी व्यक्ति हमसे क्या चाहता है? एक अभिमानी व्यक्ति वह अपनी तारीफ़ें सुनना पसंद करता है। वह दूसरों के मुंह से अपने शक्ति की बखान सुनना पसंद करता है। अभिमानी व्यक्ति सदा भी दूसरों से सम्मान मांगता है, अर्थात वो अपनी शक्ति का प्रमाण दूसरों से मांगता है। उसे स्वयं पे भरोसा ही नहीं होता, उसे स्वयं पे विश्वास ही नहीं होता है। भय होता है उसके हृदय में कि वह दुर्बल है, उसके पास अपनी कोई शक्ति ही नहीं है। इसीलिए वह अपनी तारीफ़ें, अपनी शक्ति का बखान दूसरों से हमेशा सुनना पसंद करता है। अर्थात उसी के मन में अभिमान रहता है जिसके मन में भय रहता है। भय किस बात की? भय उस बात की कि वह दुर्बल है, उसके पास कोई शक्ति नहीं है। तो उसके मन में अभिमान हमेशा रहता है कि मेरी तारीफ़ें लोग क्यों नहीं करते हैं, मेरी तारीफ़ करें, उसके शक्ति के बारे में लोग बातें बातें करें। तो उसके मन में हमेशा ये भय रहता है कि कोई मेरे बारे में बुरा तो नहीं बोल रहा, कोई मेरे बारे में आ, कुछ बोल तो नहीं रहा। वो हमेशा अच्छी अच्छी बातें सुनना पसंद करता है। अर्थात उसी के मन में अभिमान रहता है जिसके मन में भय रहता है। अभिमानी व्यक्ति के हृदय में कभी प्रेम प्रवेश कर ही नहीं सकता। कभी अपने आप से पूछा है कि आप कौन हैं, मैं कौन हूँ? हर व्यक्ति भगवान का एक व्यक्तव्य रूप है, किंतु ये कोई नहीं जानता कि राख में छुपा हुआ अंगार और अज्ञान में छुपी हुई आत्मा कभी नहीं दिखती। किंतु दूसरे तो खुद ही अज्ञान से घिरे हुए हैं, वो हमें क्या बताएंगे कि हम कौन हैं और क्या है। तो ये अपेक्षा रखना दूसरों से कि वो हमें बताएं कि हम कैसे हैं, ये सही बात नहीं। आप क्या हैं और कौन हैं, यह जानने के लिए आपको धर्म का वहन करना होगा, धर्म के बारे में जानना होगा। आप कौन हैं और क्या है, यह जानने के लिए आपको धर्म का वहन करना पड़ेगा। धर्म की स्थापना करने का प्रयास करना होगा। धर्म को जानने के लिए धर्म का आधार जानना अत्यंत आवश्यक है। धर्म के पांच आधार हैं। पांच आधार इस प्रकार हैं: ज्ञान, प्रेम, न्याय, समर्पण और धैर्य। हर एक इंसान इन्हीं पांच धर्म आधार के लिए इस धरती पे आता है। हर एक इंसान का जन्म इन्हीं पांच आधार के प्राप्ति के लिए होता है। किंतु लोभ, ईर्ष्या, अभिमान एवं वासना में पड़कर इंसान अपने जीवन का लक्ष्य खो देता है।
तो मेरी माने तो अभिमानी नहीं, स्वाभिमानी बने। स्वाभिमानी बनना अच्छी बात है, लेकिन अभिमानी जब आप बनते हैं तो आप अपने मूल को भूल जाते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें, बहुत कुछ हासिल करें, लेकिन अभिमान को कभी न लाएं। अगर आप अभिमान को लाते हैं तो आप अपने जीवन का जो मूल है वो भूल जाते हैं, और फिर जब आप मूल भूल जाते हैं तो फिर ज़िंदगी में कुछ भी हासिल करने का कोई मतलब नहीं रह जाता। अभिमानी और स्वाभिमानी में काफ़ी छोटा सा डिफरेंस है, काफ़ी एक पतली सी लाइन है, जो उस अंतर को आप समझ जब आप समझ जाते हैं तो आप ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल करते हैं, और हासिल के साथ साथ आप इज्जत भी कमाते हैं। पैसा सब कमाता है, पैसा अभिमानी व्यक्ति भी कमाता है, लेकिन अगर आपको इज्जत कमाना है तो आप स्वाभिमानी बनिए, अभिमानी नहीं। धन्यवाद। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और ज़िंदगी में आप हमेशा ही स्वाभिमानी बने, अभिमानी नहीं। धन्यवाद।